दोस्तों, ये real kam$utra book है। पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से आज शुरू करते हैं। आज का चैप्टर है संवेशन विधि प्रकरणम। इस अध्याय में संवेशन प्रकार यानी संभोग के आसनों तथा चित्ररथों पर विचार किया गया है। इसके बारे में कहा गया है, पुरुष के लिंग के द्वारा स्त्री की योनि का मथा जाना संभोग कहा जाता है, किंतु स्त्री और पुरुष के संभोग के अंगों के एक रूप ना होने से, अर्थात स्त्री की योनि की गहराई कम होने से और पुरुष का लिंग बड़ा होने से, अथवा स्त्री की योनि की गहराई अधिक होने से अथवा पुरुष का लिंग छोटा होने से असमानता के कारण दोनों को यथेष्ट संभोग सुख की प्राप्ति नहीं होती, जिससे उनमें कटुता पैदा हो जाती है और दाम्पत्य जीवन दुखमय बन जाता है। इस समस्या को, विषमता को दूर करने के लिए आचार्य वात्स्यायन ने अनेक प्रकार के आसनों की परिकल्पना की है। इन आसनों के प्रयोग से मंदराग स्त्रियां भी कामोपभोग के लिए उत्तेजित हो जाती हैं और संभोग सुख को प्राप्त कर आनंद का अनुभव करती हैं। मंदराग मतलब जिनमें राग कम होता है, जिनमें संभोग की इच्छा कम होती है, ठीक है। पिछले चैप्टर पे भी हमने पढ़ा था। इससे उनका दाम्पत्य जीवन सुखमय हो जाता है। आचार्य के द्वारा दिया गया इन निर्देश को पालन करने से उनका जीवन सुखमय हो जाता है। आचार्य का कहना है कि इन आसनों के प्रयोग से केवल काम सुख का संवर्धन ही नहीं होता, अपितु गृहस्थ जीवन आनंदमय बन जाता है। आचार्य वात्स्यायन ने इन आसनों के प्रकारों का विस्तार से वर्णन किया है। कहा जाता है कि काम कला के 64 आसन होते हैं, किंतु उनका उल्लेख किसी भी कामशास्त्रीय ग्रंथ में नहीं मिलता। कामसूत्र में कुछ आसन प्रकारों का उल्लेख अवश्य प्राप्त होता है। अब संवेशन के प्रकारों का निरूपण करते हैं। उच्च रथ में संभोग के समय मृगी स्त्री अपनी दोनों जंघाओं टांगों को अच्छी तरह फैला ले। मृगी स्त्री का मतलब क्या होता है, ये हमने इस बुक के छठे चैप्टर पे, सिक्स चैप्टर पे पढ़ा था। आप मेरे सिक्स चैप्टर पढ़ सकते हैं प्लेलिस्ट में जा कर के, ठीक है। प्लेलिस्ट में कैसे जाना है ये मैंने बता दिया है आपको। मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। मृगी स्त्री मतलब जिनकी योनि की जो साइज है वो थोड़ा सा छोटा होता है। विमर्श, आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि यदि मृगी स्त्री वृष पुरुष के साथ अथवा अश्व पुरुष के साथ, वृष पुरुष और अश्व पुरुष का मतलब भी छठे चैप्टर पे बताया गया है। लिंग का साइज के हिसाब से पुरुष को डिफरेंट टाइप से बांटा गया है और योनि की गहराई के हिसाब से भी डिफरेंट टाइप से बांटा गया है। तो आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि यदि मृगी स्त्री वृष पुरुष के साथ अथवा अश्व पुरुष के साथ संभोग करना चाहे तो वो संभोग काल में अपनी दोनों जंघाओं को पूरी तरह फैलाकर लेट जाए, जिससे योनिद्वार फैल जाए और लिंग अच्छी तरह योनि में प्रविष्ट हो जाए, यानी लिंग योनि में अच्छी तरह घुस जाए। नीच रथ में हस्तिनी स्त्री यदि शश पुरुष के साथ संभोग करना चाहे, मतलब ये हस्तिनी स्त्री मतलब जिनकी योनि की गहराई बहुत ज़्यादा होती है और शश पुरुष मतलब जिनका लिंग छोटा होता है, संभोग करना चाहे तो वो अपनी जंघाओं को सटा ले।
विमर्श। आचार्य का आचार्य का कथन है कि यदि कोई हस्तिनी नारी जिसकी योनि गहरी हो, वो वृष पुरुष या शश पुरुष जिसका लिंग छोटा हो के साथ संभोग करना चाहे तो वो अपनी दोनों जंघाओं को सटाकर योनि द्वार को संकीर्ण बना ले, जिससे संभोग सुख को प्राप्त कर सके। अन्यथा लिंग छोटा होने से योनि की पूरी गहराई तक नहीं पहुंच सकेगा और संभोग सुख की प्राप्ति नहीं हो सकेगी। समान योनि लिंग प्रमाण वाले स्त्री पुरुष के समरथ संभोग के समय स्त्री को जंघाओं को फैलाने अथवा सिकुड़ने की आवश्यकता नहीं है। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि यदि बड़वा नायिका को वृष नायक के साथ संभोग करना पड़े तो इस प्रकार के समरथ में स्त्री को अपनी जांघों को ना फैलाने की आवश्यकता है और ना सिकुड़ने की। इसी प्रकार उपयुक्त दोनों प्रकार की मृगी और हस्तिनी नायिकाओं के समान बड़वा नायिका की भी व्याख्या हो गई अथवा मृगी और हस्तिनी नायिकाओं के समान बड़वा नायिका के संबंध में भी समझ लेना चाहिए। यहाँ पर आचार्य का अभिप्राय है कि यदि बड़वा जाति की नायिका अश्व जाति के नायक के साथ संभोग करना चाहे तो इस प्रकार की उच्चतर में नायिका अपनी जांघों को फैलाकर योनि द्वार को खोल ले। इसी प्रकार यदि बड़वा नायिका सस नायक के साथ संभोग करना चाहे तो इस प्रकार के नीचरत में नायिका अपनी जांघों को सिकुड़ कर योनि द्वार को संकुचित कर ले और यदि बड़वा नायिका वृष पुरुष के साथ संभोग करना चाहे तो इस प्रकार के समरथ में नायिका अपनी जांघों को ना अधिक फैलाए और ना अधिक सिकुड़े, बल्कि जंघाओं को समान रखे। उच्चरत और समरथ में नायक नायिका को यथेष्ट सुख की प्राप्ति होती है, किंतु निचरत में उन्हें तृप्ति नहीं होती। तृप्ति नहीं होती मतलब सेटिस्फैक्शन नहीं होता। अब संवेशन के प्रतिग्रह को कहते हैं। संभोग के समय नायिका अपनी जंघाओं से नायक को ग्रहण करे, अर्थात खींच ले। नीचरत में नायिका कृत्रिम साधनों, बनावटी लिंगों का प्रयोग करें। विमर्श। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि नीचरत में अर्थात बड़वा नायिका का सस पुरुष के साथ और हस्तिनी नायिका का वृष पुरुष के साथ संभोग करने पर पुरुष लिंग के छोटे होने से यदि नायिका की तृप्ति नहीं होती तो वो अपनी काम वासना की तृप्ति के लिए लोहा, लकड़ी आदि के बने हुए कृत्रिम लिंगों का प्रयोग करें। इससे उसकी योनि की कंडू खुजलाहट मिट जाती है और काम तृप्ति भी हो जाती है। अब योनि के संकोचन एवं विस्तारण के आसनों का वर्णन करते हैं। मृगी नायिका के लिए उत्फुल्लक, विजृंभितक और इंद्रानिक ये तीन प्रकार के आसन बताए गए हैं।
उत्फुल्लक, शिरोभाग को नीचा करके यदि जांग जघन यानी जांग के भाग को ऊपर कर दिया जाए तो उत्फुल्लक आसन कहलाता है। संभोग काल में नायक नायिका थोड़ा थोड़ा पीछे की ओर हटते रहें। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि नायिका जब शिरोभाग को नीचा कर लेती है और नितंब के नीचे तकिया आदि रख कर जांग भाग को ऊंचा कर लेती है तो उसकी योनि पुष्प के समान विकसित हो जाती है, अतः उसे उत्फुल्लक आसन कहते हैं। ये आसन उच्चरत में प्रयुक्त किया जाता है। इस आसन में लिंग में चिकना द्रव्य तेल या मलहम लगाकर धीरे धीरे योनि में सरकाया जाता है, यानी योनि योनि के अंदर धीरे धीरे घुसाया जाता है और स्त्री भी अपनी योनि थोड़ा थोड़ा पीछे की ओर सरकाती रहे, जिससे लिंग प्रवेश में पीड़ा नहीं होती। नेक्स्ट, विजृंभितक। नायिका की जांघों को फैलाकर ऊपर उठा लेने पर पुरुष तिरछा होकर लिंग को योनि में प्रवेश कराए तो उसे विजृंभितक आसन कहते हैं। जब स्त्री अपनी दोनों जंघाओं को तिरछा कर ऊपर उठा लेती है तो योनि का द्वार खुल जाता है। तब ऐसा लगता है कि मानो योनि जम्भाई ले रही है, इसीलिए इसे विजृंभितक कहते हैं। इस आसन में उरुओं को तिरछा करके ऊपर उठाया जाता है। इंद्रानिक। नायिका अपने दोनों उरुओं को बराबर करके बगल में ले जाकर पार्श्व से सटाकर जानुओं पर रख दे तो वो इंद्रानी या इंद्रानिक आसन कहलाता है। ये आसन अभ्यास साध्य है, मतलब अभ्यास से साध्य होता है, प्रैक्टिस से होता है। सर्वप्रथम इस आसन का प्रयोग इंद्रानी ने किया था, इसीलिए इसका नाम इंद्रानी या इंद्रानिक पड़ा है, यानी इंद्र की पत्नी इंद्रानी। इस इंद्रानी आसन के द्वारा उच्चतर रथ का भी परिग्रह होता है, अर्थात उच्चतर रथ में भी इंद्रानी आसन का प्रयोग सुखकर होता है। नीचरत और नीचतरत आसन। नीचरत में संपुट आसन के द्वारा नायक को ग्रहण करें। इसी आसन में नीच तर रथ में भी हस्तिनी नायिका संभोग करें। नीचरत में जब हस्तिनी नायिका सस पुरुष के साथ संभोग करती है तो संपुटक आसन का प्रयोग करना चाहिए। इसी प्रकार नीचतर रथ में भी जब हस्तिनी नायिका वृष नायक के साथ संभोग करे तो भी इसी संपुटक आसन का प्रयोग करना चाहिए। नीच और नीचतर दोनों प्रकार के आसनों के चार प्रकार होते हैं: संपुटक, पीड़ितक, बेष्टितक और बाड़वक। संपुटक, यदि नायक और नायिका दोनों अपने दोनों पैरों को सीधा फैलाकर परस्पर मिला ले तो संपुटक आसन कहा जाता है। इस प्रकार संभोग क्रिया के योग से ये आसन दो प्रकार का होता है, पार्श्व संपुट, पार्श्व संपुट और उत्तान संपुट।
पार्श्व यानी बगल में करवट सोते समय पुरुष दाहिनी ओर सोए और स्त्री की बाईं ओर सुलाए, स्त्री स्त्री को बाईं ओर सुलाए, यही सामान्य नियम है। आचार्य वात्स्यायन ने नीच और निस्तर संभोगों के चार भेद बताए हैं, संपुटक, पीड़ितक, वेष्टितक और बाड़वक। जब नायक और नायिका दोनों अपने दोनों पैरों को सीधा फैलाकर परस्पर मिला लेते हैं तो संपुटक आसन कहलाता है। संपुटक आसन दो प्रकार का होता है, पार्श्व संपुटक और उत्तान संपुटक। जब नायक नायिका परस्पर एक दूसरे के सामने मुख करके करवट के बल लेटकर संभोग करते हैं तो पार्श्व संपुटक कहलाता है। और जब नायिका पीठ के बल लेटकर दोनों पैरों को मिलाकर सीधा फैला लेती है और नायक दोनों पैर फैलाकर उसके ऊपर चढ़कर संभोग करता है तो उसे उत्तान संपुटक कहते हैं। इन दोनों प्रकार के आसनों में नायक नायिका के पैर परस्पर गुथे हुए होने चाहिए। जब करवट लेट कर संभोग करना हो तो नायक नायिका के दाहिनी ओर लेटे और नायिका को बाईं ओर लेटाए। जब संपुटक आसन में संभोग करते समय नायक नायिका परस्पर एक दूसरे की जंघाओं को खूब कसकर जोर से दबाकर पीड़ित करते हैं तो उसे पीड़ितक आसन कहते हैं। विमर्श। पीड़ितक संपुटक आसन का ही एक प्रकार है। इस आसन में नायक नायिका परस्पर एक दूसरे को अपनी अपनी जंघाओं को कसकर जोर से दबाते हैं, जिसमें जांघों में पीड़ा होने लगती है, इसलिए इसे पीड़ितक कहते हैं। रति रहस्य और नाग रस सर्वस्व के अनुसार जब नायिका अपनी दोनों जंघाओं से पुरुष के लिंग को जोर से दबाकर पीड़ित करती है, इसीलिए इसे पीड़ितक कहते हैं। अथवा नायिका अपनी दोनों जांघों को कसकर इस प्रकार दबा लेती है कि जिससे योनि संकुचित हो जाती है और लिंग के घुसेड़ने में कष्ट या पीड़ा होता है, इसलिए इसे पीड़ितक कहते हैं। वेष्टितक, यदि नायिका अपनी जांघ को नायक की जांघ पर विपरीत क्रम से रख दे तो वेष्टितक आसन कहलाता है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि इस आसन में जंघाओं का वेष्टन किया जाता है, अर्थात नायिका अपनी बाईं जांघ से पुरुष की दाहिनी जांघ पर और दाहिनी जांघ से बाईं जांघ को वेष्टित कर लपेट कर जोर से दबाए रखती है और नायक भी अपनी बाईं जांघ से नायिका की दाहिनी जांघ को और दाहिनी जांघ से बाईं जांघ को वेष्टित कर घेर कर दबाए रखता है। जांघों के वेष्टन के कारण इसे वेष्टितक कहते हैं। इसमें योनि संकुचित हो जाती है, जिससे संभोग में सुख मिलता है। बाड़वक, यदि नायिका घोड़ी के समान अपनी योनि में पुरुष के लिंग को कसकर फंसा लेती है तो उसे बाड़वक आसन कहते हैं। ये आसन अभ्यास से सिद्ध होता है, प्रैक्टिस से। इस आसन का प्रयोग प्राय आंध्र प्रदेश की स्त्रियों में देखा जाता है। इस प्रकार आचार्य बाभ्रेव्य के मतानुसार आसन की विधियाँ समाप्त हुई। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि जिस प्रकार बड़वा यानी घोड़ी अपनी योनि से कठोरता से घोड़े के लिंग को कसकर जकड़ लेती है, उसी प्रकार स्त्री भी अपनी योनि से कठोरता के साथ पुरुष के लिंग को कस लेती है। तब बड़वा के समान आचरण करने के कारण इसे बाड़बक आसन कहते हैं। ये आसन प्राय आंध्र प्रदेश की स्त्रियाँ करती है। इस प्रकार आचार्य बाभ्रव के मतानुसार आसन प्रयोग की विधियाँ बताई गई हैं। सुवर्णाभ का मत, जब अब आचार्य सुवर्णाभ के मतानुसार आसनों का वर्णन करते हैं। आचार्य वात्स्यायन आचार्य बाभ्रव्य द्वारा प्रतिपादित सात प्रकार के आसनों के वर्णन करने के पश्चात अब आचार्य सुवर्णाभ के मत से दस प्रकार के आसनों का वर्णन करते हैं। वे दस आसन हैं: भुग्नक, जृम्भितक, उत्पीड़ितक, अर्धपीड़ितक, वेणुदारितक, शूलाचितक, कार्कटक, पीड़ितक, पद्मासन और परावृत्तक। संभोग के समय भी आसन किया जाता है, ठीक है, ये सब वही आसन है। आ, आपने अगर खजुराहो का मंदिर देखा होगा तो उसमें भी यही आसन दिया गया है। कामसूत्र के यही आसन खजुराहो के मंदिर में भी दिया गया है। आपने अगर खजुराहो का नाम भी सुना होगा तो, या फोटो में गूगल में देखा होगा तो। जब नायिका अपनी जंघाओं को जोड़कर ऊपर उठा लेती है तो उसे भुग्नक आसन कहते हैं। आचार्य वात्स्यायन के अनुसार इस आसन में दोनों जंघाओं को ऊपर की ओर उठाकर संभोग किया जाता है। जृम्भितक, यदि नायक नायिका के पैरों को उठाकर अपने कंधों पर रख लेता है तो उसे जिभृतक आसन कहते हैं। इस आसन में नायक नायिका के दोनों पैरों को ऊपर उठाकर अपने कंधों पर रखकर संभोग करता है। जब जृम्भितक आसन में दोनों पैरों को संकुचित कर मोड़कर संभोग किया जाता है तो उसे उत्पीड़ितक आसन कहते हैं। इस आसन में नायिका अपने पैरों को मोड़कर नायक की छाती में सटा लेती है और नायक अपनी छाती से उसे दबाकर संभोग करता है। यदि पीड़ितक आसन में नायिका एक पैर को फैलाकर संभोग कराए तो उसे अर्ध पीड़ितक आसन कहते हैं। इस आसन में नायिका एक पैर को फैलाकर दूसरे पैर को मोड़कर नायक के वक्षस्थल से सटाकर संभोग करती है और फिर उसे फैलाकर दूसरे को मोड़कर छाती में गड़ाकर संभोग कराती है, इसलिए इसे अर्ध पीड़ितक आसन कहते हैं। बेनुदारी तक, जब नायिका लेटी हुई अपने एक पैर को नायक के कंधे पर रखकर और दूसरे पैर को फैलाए हुए तथा फिर दूसरे पैर को नायक के कंधे पर रखकर और पहले वाले पैर को फैलाकर बार बार इसी तरह बदल बदल कर संभोग करती है तो उसे बेनुदारी तक आसन कहते हैं।
आचार्य ऋषि मुनि का कथन है कि नायिका जब अपने एक पैर को नायक के कंधे पर रखकर और दूसरे पैर को बिस्तर पर फैलाकर फिर बदल कर फैले हुए पैर को नायक के कंधे पर रखकर और कंधे पर रखे हुए पैर को फैलाकर इसी प्रकार बार बार बदल बदल कर संभोग कराती है तो उसे बेनीदारी तक आसन कहा जाता है। सुलाचितक। इसी प्रकार यदि नायिका अपने एक पैर को नायक के सिर पर रख दे और दूसरे पैर को फैलाकर संभोग कराती है तो इसी प्रकार फिर फैलाए हुए दूसरे पैर को सिर पर रखकर तथा सिर वाले पैर को बिस्तर पर फैलाकर बार बार संभोग कराती है तो उसे सुलाचितक आसन कहते हैं। कारकटक, यदि नायिका अपने पैरों को सिकोड़ कर अपनी नाभि पर रख ले फिर संभोग कराए तो उसे कारकटक आसन कहते हैं। इस आसन में जिस प्रकार केकड़ा अपने पैरों को समेट लेता है उसी प्रकार नायिका भी अपने पैरों को बटोर कर अपनी नाभि से सटा लेती है। केकड़े के समान आचरण होने से इसे कारकटक आसन कहा जाता है। पीड़ितक, जब नायिका अपनी जंघाओं को ऊपर की ओर फैलाए और फिर उसे दाएं बाएं अदल बदल कर संभोग कराए तो उसे पीड़ितक आसन कहते हैं। पद्मासन, यदि उत्तान लेती हुई नायिका अपने बाएं पैर को दाहिनी जांघ पर और दाहिने पैर को बाईं जांघ पर रखकर संभोग कराए तो उसे पद्मासन कहते हैं। परावृत्तक, नायक के द्वारा पीछे से आलिंगन की जाती हुई नायिका की पीठ घुमाकर पीछे से संभोग कराना परावृत्तक आसन कहलाता है। ये आसन अभ्यास से ही साध्य है। अब उपवेशन के चित्र योग को दिखाते हैं। सुवर्णनाभ का मत, आचार्य सुवर्णनाभ का कथन है कि जल में खड़े होकर, बैठकर या लेटकर कई प्रकार के आसनों में संभोग क्रिया किया जाता है। भूमि की अपेक्षा जल में किया गया संभोग अधिक सरल होता है। आचार्य वात्स्यायन का मत, किंतु आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि उपयुक्त मत एकदम सारहीन है, क्योंकि शिष्ट लोगों ने जल संभोग को निषिद्ध माना है, अतः जल में संभोग नहीं करना चाहिए, ये आचार्य वात्स्यायन का मत है। अब चित्ररथ का विवेचन करते हैं। आचार्य वात्स्यायन संभोग के आसनों के प्रतिपादन के पश्चात अब चित्ररथ अर्थात संभोग की अद्भुत विधियों का विवेचन करते हैं। उनके नाम स्थिर रथ, अवलंबितक, धेनुक, संगठक, गोयुथिक और बारीक्रीड़ितक। स्थिर रथ, जब युवक युवती नायक नायिका परस्पर एक दूसरे के सहारे खड़े होकर अथवा किसी दीवार या खंभे के सहारे खड़े होकर संभोग करते हैं तो उसे स्थिर रथ कहा जाता है। कामसूत्र के टीकाकार आचार्य यशोधर ने जयमंगला में तीन प्रकार के स्थिर रथ का उल्लेख किया है। व्याय, तत्सम्मुख, द्वितल और जानु कुरपर। जब नायक एक हाथ से नायिका के पैर ऊपर उठाकर संभोग करता है तो उसे व्याय तस्मुख कहते हैं। जब नायिका नायक की हथेली पर अपना पैर रखे और नायक नायिका के दोनों जानुओं घुटनों को कुंचित कर संभोग करे तो उसे द्वितल कहते हैं। जब नायिका अपने दोनों जानुओं घुटनों को नायक के दोनों कोहनियों पर रखकर संभोग कराए तो इस आसन को जानु कुरपर कहते हैं। अवलंबितक दीवार का सहारा लिए नायक के गले में बाहुपाश डालकर और नायक के भुज पंचर पंजे पर नितंब को रखकर अपनी जंघाओं से नायक की जंघाओं को लपेटती हुई सी दीवार पर अपने पैरों को चलाती हुई नायिका संभोग कराती है तो उसे अवलंबितक आसन कहते हैं। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि नायिका दीवार के सहारे खड़े हुए नायक के गले में अपना बाहुपास डालकर यानी हाथ डालकर और उसके हाथ के पंजों पर स्थित होकर अपने उरुओं से नायक की जंघाओं को लपेटकर अपने पैरों को दीवार पर टिकाकर नायक के साथ संभोग करती है तो अवलंबितक रथ कहलाता है वो। धेनु का रथ, यदि नायिका भूमि पर हाथों पैरों को टिकाकर पशुओं की तरह स्थित हो और नायक उसकी कमर पकड़कर बैल की तरह पीछे से संभोग करे तो उसे धेनुक रथ कहते हैं। धेनुक आसन में नायक उरकर्म अर्थात वक्षस्थल को दबाने आदि कार्य नायिका के पीठ पर करता है। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि धेनुक आसन में नायिका अपने हाथों और घुटनों को भूमि पर टिकाकर पशुओं की तरह स्थित हो जाती है और नायक पीछे से नायिका के कमर को कसकर बैलों की तरह पीछे से रमण करता है। नायक संभोग के समय नायिका के वक्ष वक्षस्थल यानी छाती को दबाना, कुछ मर्दन आदि जो कर्म करता है, इस आसन में उन्हें नायिका के पीठ पर करे अर्थात इस आसन में उन्हें नायिका के पीठ पर करे अर्थात नायक पीछे से नायिका के कमर को पकड़कर अपनी छाती से पीठ को दबाकर संभोग करे। इसी प्रकार अर्थात धेनुक आसन के द्वारा कुत्ता, हिरन, बकरा और गधे के समान पीछे से स्त्री के ऊपर चढ़कर मैथुन करना चाहिए और बिल्ली के समान ललित आसन में संभोग करें। इसी प्रकार बाघ के समान कूद कर हाथी के समान रौंदना, सुअर के समान ठोकर मारना और घोड़े के समान स्त्री के ऊपर चढ़ना आदि पशुओं की विभिन्न प्रकार की मैथुन क्रियाएँ की जा सकती है। मतलब एक प्ले तरह का, गेम तरह का खेला जा सकता है उस समय, कैरेक्टर प्ले करना।
इस प्रकार जहाँ जहाँ जैसे जैसे विशेष क्रियाएं आवश्यक हो वहाँ वहाँ उन उन पशुओं की विशेष मैथुन क्रियाओं का अभ्यास करना चाहिए। आचार्य वात्स्यायन ने यहाँ पर पशुवत संभोग क्रियाओं का विवेचन किया है। उनका कहना है कि नायक नायिका के साथ पशुवत रमन करना चाहता हो तो उन उन पशुओं की संभोग क्रिया के समान नायिका के साथ उसी प्रकार की क्रियाएं करनी चाहिए, मतलब जिसमें उनका मन हो, इच्छा हो। जैसे यदि नायक हिरन, कुत्ता, बकरा, गधा, घोड़ा आदि पशुओं के समान नायिका से रमन करना चाहे तो नायिका धेनुक आसन के समान हाथ और घुटनों को जमीन पर टिका कर स्थित हो जाए और नायक उसके ऊपर पीछे से चढ़कर संभोग करे। इसी प्रकार शेर यानी बाघ के समान रमन करना हो तो कूद कर नायिका के ऊपर चढ़कर संभोग करे। यदि हाथी के समान रमन करना चाहे तो नायिका को रौंद कर पीछे से संभोग करे। इसी प्रकार सुअर के समान संभोग में ठोकर मारकर रमन करना चाहिए। संघाटक आसन, जब एक नायक एक साथ परस्पर सद्भाव रखने वाली दो नायिकाओं के साथ रमन करता है तो उसे संघाटक आसन कहते हैं। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि कभी-कभी ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि परस्पर एक दूसरे से स्नेह सद्भाव रखने वाली दो नायिकाएं कामातुर होकर एक साथ एक ही नायक से रमण संभोग करना चाहे तो नायक को चाहिए कि वो एक साथ दोनों को अपने दोनों बगलों में लेटाकर बारी-बारी एक के साथ स्वाभाविक और दूसरे के साथ कृत्रिम रमण करे। इस विधि को संघाटक रथ कहते हैं। गयुथिक आसन, यदि एक नायक बहुत सी नायिकाओं से एक साथ रमण करता है तो उसे गयुथिक आसन कहते हैं। करी करिनी की जल क्रीड़ा के समान और बकरा बकरी एवं हिरन हिरनी की संभोग क्रिया के समान गयुथिक आसन का कोई प्रकार से प्रयोग किया जा सकता है। यहाँ पर आचार्य ने चित्ररथ के प्रसंग में एक नायक का दो या अनेक नायिकाओं के साथ तथा एक नायिका का दो या अनेक नायकों के साथ संभोग का विधान बताया है। यानी एक लड़का बहुत सारी लड़कियों के साथ या एक लड़की बहुत सारे लड़, लड़कों के साथ संभोग कैसे करे, इसका विधान बताया है। उन्होंने एक नायक का दो स्त्रियों या एक नायिका का दो पुरुषों के साथ संभोग को संघाटक आसन कहा है। इसी प्रकार एक नायक का अनेक स्त्रियों के साथ तथा एक नायिका का अनेक पुरुषों के साथ संभोग को गयुथिक संज्ञा प्रदान की है। उनका कहना है कि जिस प्रकार एक बैल अनेक गायों के साथ संभोग करता है, जिस प्रकार एक हिरन अनेक हिरणों के साथ और एक बकरा कई बकरियों के साथ रतिक्रिया करता है, जिस प्रकार जलक्रीड़ा में एक हाथी अनेक हथनियों के साथ रमन करता है, उसी प्रकार एक नायक एक ही समय में अनेक नायिकाओं से एक साथ रमन कर सकता है। इस प्रकार का रथ को गयुथिक कहते हैं। इसी प्रकार जब एक नायिका अनेक पुरुषों के साथ एक ही समय में साथ साथ रमन करना चाहे तो वो किसी के साथ आलिंगन करके किसी के मुख से चुंबन आदि के द्वारा, किसी के साथ हाथ से और किसी के साथ लिंग से रमन करे। भाव ये कि उस समय वो बारी बारी अनेक पुरुषों से संभोग कराती है। अब देश प्रवृत्ति को कहते हैं ग्राम नारी। नागालैंड, आसाम देश में स्त्री राज्य और पंजाब प्रदेश में अंतःपुरवासिनी नारियों के एक एक के कई कई युवक पुरुष परिग्रह में रहते हैं। उनमें से एक एक अथवा एक साथ कई मिलकर यथावसर स्त्रियों के साथ रमन करते हैं। वे नायक नायिका के साथ किस प्रकार रमन करें इसको कहते हैं। उनमें एक युवक उसे गोदी में बिठाता है तो दूसरा चुम्बन, नक्षत, दंतक्षत आदि के द्वारा प्रहार करता है। नक्षत दंतक्षत का मतलब नक्षत का मतलब नाखूनों से खुरचना, दंतक्षत का मतलब दांतों से काटना। तीसरा जंघे को, चौथा मुख को और पांचवा कटी भाग अथवा स्तन भाग को सहलाता है, चूमता है, दबाता है, मींचता है। इस प्रकार बारी बारी अनेक युवक आसनों को बदल बदल कर रति क्रीड़ा करते हैं। इस प्रकार सामूहिक रति क्रीड़ा की प्रक्रिया के द्वारा वैश्या या राजदाराओं के रति क्रीड़ा की व्याख्या की गई। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि इसी प्रकार वैश्याएँ और राजदाराएँ रति क्रीड़ा के लिए कई युवकों को रखती हैं। यानी राजमहल में जो राजदाराएँ हुआ करती थी वो गुदा मैथुन सबसे अधम और निंदनीय गुदा मैथुन दक्षिणात्यों में प्रचलित है। इस प्रकार चित्ररथ समाप्त हुआ। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि दक्षिण देश में गुदा मैथुन का प्रचलन अधिक है। वहाँ की स्त्रियाँ भी पुरुषों से गुदा मैथुन करवाती हैं और पुरुष भी युवकों से गुदा मैथुन करवाते हैं। इससे उन्हें आनंद मिलता है। वो गुदा मैथुन समाज में घृणित एवं निंदनीय माना जाता है। पुरुष का स्त्रियों के पास पहुँचने एवं उन्हें वश में करने के उपाय आगे पुरुषायित प्रकरण में करेंगे। यानी स्त्रियाँ कैसे पुरुषों को वश में करेंगे, ये नेक्स्ट चैप्टर में बताया जाएगा। स्त्री इस प्रकार प्रसंग में दो श्लोक प्रचलित हैं। स्त्रियों की भावना को समझने वाला पुरुष पशुओं, मृगों और पक्षियों के विलास की विभिन्न चेष्टा द्वारा स्त्रियों की मनोभावना को समझकर विभिन्न उपायों से प्रेम अनुराग का संवर्धन करें। इस प्रकार नायक के नायिका की प्रकृति के अनुकूल देशाचार और अनुकूल तथा उन उन पशु पक्षियों के भावों के अनुसार रति क्रीड़ा का प्रयोग किए जाने पर नायक के प्रति स्त्रियों का स्नेह, अनुराग, प्रेम और सम्मान बढ़ता है। ऐसा करने से स्त्रियाँ पुरुषों से प्रेम और सम्मान करती हैं। तो ये चैप्टर समाप्त हुआ। नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे।